आप सबी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर दा हीमालियन स्टेडी यूटूब चैनल पर जापान में एक 37 साली तुफान आया है और इस 37 साली तुफान का नाम क्या है इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जुरू देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें शिर करें और सब्सक्राइब का ना भूलें तो देखिए ये जानकारी हमें मिली है हिंदुस्तान समचर पत्र के माध्यम से तो देखिए इसमें लिखा है कि जापान में पिर्चंड तुफान से बिमान और ट्रेन सेवाई हुई बाधित यानि कि भौत ही जवरस तरीके से तुफान आया है जपान में और ये डेट आपके सामने लिखी है एक अक्टूबर दोहियत 21 को ये आपका तुफान जपान में आया है और इसी बीडियो में आपको बताय जाएगा उस तुफान का नाम क्या है जो कि प्रत्योंगी परिश्चा के देश्टी से काफी सुषना उन अभ्यारतियों के लिए है जो लोग तैयारी कर रहे हैं प्रत्योंगी परिश्चा के लिए तो देखी इसमें लिखा है कि साफ साप की जापान में सक्तिसाली तुफान आया है और ये सक्तिसाली तुफान आपका एक अक्टूबर 2021 को टोक्यों के आसपास के छि और इसमें दे रखाए साप साप की टोक्यों में भारी बारे सुई हैं और तेज हवाय चल नहीं है यहाँ पर लेकिन इसमें लिखाए कि किसी के हतायात होने की कोई भी खबर नहीं है क्योंकि NDRF की टीम यहां पर होती है जिस परकार भारत में NDRF की टीम होती है इसी परकार यहां की टीम यहां पर पहुच चुकी थी पहले ही और यहां पर पूरा इलाका खाली करा लिया गया था इसलिए यहाँ पर जो है कोई ज़्यादा जो है नुकसान नहीं हो पाया है और इसके बाद हम देखते हैं आगे तो देखिए इसमें लिखा है कि जापान मौसम बिग्यान एजनसी ने कहा है कि पिर्चेंड तोफान ये आपके सामने जो नाम लिखा है ये बेरी बेरी मोश्नमेंड पॉइंट आपके लिए इसका नाम लिखा है मिंडुले ये नाम आप ध्यान लखें कि चकरवाती जो तोफान के रूप में एक तोफान आया है जो की जपान में इसका नाम है मिंडुले और इस मिंडुले तुफान ने टोकियो के दक्षणी तट के पास याने की इजु दीप पर याने की इसने पूरी तवाई मचाई है और यहाँ पर जो है 35 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ्तार से उत्तर पूरब की तरव यह बड़ा है और इसमें काफी तेजगती से हवाई चली है जैसे कि इसमें दे रखा है और यह लिखा है कि 165 किलोमेटर प्रती घंटे की गती से हवाई चल लई है यहां पर जो है हवा की स्पीड भी काफी है जिसकी वरियसे यहां पर आसपास की जो पीड है और पोल है यहां पर और जो आसपास का एरिया था जो की कुछ मकान भी यहां पर छतिगरस्थ हुए हैं काफी भैनक मंजर यहां पर देखने को मिला है क्योंकि 162 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ्तार से हवाएं चल रही हैं और इसके बाद हम देखते हैं आगे तो देखिए इसमें लिखा है कि चिवा और टोकियो के पूर्व के अन्ने प्रांतों में कुछ इस्थानियर ट्रेन सेवाओं को सुकरवार को ऐस्ताई रूप से रोग दिया गया था क्योंकि जब यह जानकरी मिल चुकी थी कि यहाँ पर तुफान आने वाला है तो पहले ही यहाँ पर इस्थानियर ट्रेनों को सेवाओं को यहाँ पर रोग दिया गया था और इसमें लिखाए कि टोकियो के होनेडा हवाई अड़े और बाहरी दीपो को जोड़ने वाली कई उड़ाने और आपके नोकाओं को भी रद्द कर दिया गया था और यहाँ पर लिखाए कि मुख्य केविनिट सचिव कांसु नोवू कार्टो ने बताया है कि अभी तक किसी के हतायत होने का कोई वी यहाँ पर यानि की कोई वी जो है जानकरी नहीं उपाई है और ना यह कोई घायल होने की कोई खवर है क्योंकि आप लोग जानते ही पहले यहाँ पर टीम पहुच गये थी जिससे यहाँ पर इस्थानी निवासियों को यहाँ से अलग जगे पर भेज़ दे गया था तो यह महत्पुण निवस्ती और अभ्यारति के लिए जो लोग त्यारी कर रहे हैं परतोगी परिक्षा के लिए चाहें आपका UPSC हो या फिर पीसेस के देश्टी से यह आपका बीडियो काफी महत्पुण है तो यह बीडियो आपको कैसे लगा आप लोग हमें कमेंट करता हैं जिससे कि हम आगे भी इसी परकार की नहीं नहीं अपडेट आपको इसी चलने के माध्यम से वीडियो के माध्यम से प्रवाइट कराते रहेंगे धन्यवाद